स्वागत है आप सभी का rankers gurukul यूट्यूब चैनल पर। मैं राधिका, और जैसा कि आप सभी को पता है कि भाई लगातार आपके इस रेलवे में 21 दिन 21 मैराथन के थ्रू हम अपने पूरे साइंस के सिलेबस को कर रहे हैं। तो एक बार जल्दी से बता देंगे, आज है आपका डे 12 और सभी को ऑडियो वीडियो यहाँ पर क्लियरली आ रहा है कि नहीं, एक बार जल्दी जल्दी से कॉमेंट सेक्शन में बताएंगे। नमस्कार, राम राम। देखो यार, ऐसा तो नहीं है कि क्लास नहीं होगी, जैसा तुमसे वादा किया था कि क्लास डेली होगी, सेम टाइम सेम जगह पर होगी। चलिए, I hope कि अभी सबको ऑडियो वीडियो सब कुछ यहाँ पर क्लियरली आ रहा है। तो भाई एक बार जल्दी से सेशन को शेयर कर देंगे। देखो वादा किया था ना कि इन 21 दिनों में तुम्हारे एटलीस्ट वो सारे चैप्टर्स जो आने वाले रेलवे में ALP हो, RPF हो, एनटीपीसी हो, टेक्नीशियन की भर्ती आ चुकी है, हम हर एक में आपको मदद करने वाले हैं। तो एक बार जल्दी से मुझे बता देंगे सब यहाँ पर तैयार हैं आज के अपने इस डे ट्वेल्व को कवर करने के लिए, जिसमें हम बात करने वाले हैं टिश्यूज़ के बारे में, यानी कि आपका जो आज का टॉपिक रहने वाला है उसमें हम टिश्यू के बारे में बात करेंगे। जितने भी भाई बंधु जिन्होंने आज तक साइंस का एस भी नहीं पढ़ा ना, या जिन्हें टिश्यू भी नहीं पता है, उन सभी के लिए बिल्कुल बेसिक से शुरू से लेकर जीरो से लेकर हीरो वाली कहानी हम यहाँ पर करने वाले हैं। कल हमने टॉपिक कवर किया था जिसमें सभी बीमारियों के बारे में पढ़ा था, बैक्टीरिया से होने वाले रोग अलग, वायरस से होने वाले रोग अलग, और बहुत बढ़िया तरीके से आप सबने अपने कमेंट सेक्शन में आंसर्स के भी रिप्लाई किए थे जो आपको होमवर्क क्वेश्चन वहां पर दिया गया था। कल एक सवाल था आपका होमवर्क में जिसमें हमने भाई आपसे पूछा था कि बीसीजी के अंदर सी का जो फुल फॉर्म है वो किसके लिए दर्शाता है। तो सी वर्ड जो आता है वो कालमेट के लिए आता है। ये ट्यूबरक्लोसिस की यानी कि टीबी की वैक्सीन यहाँ पर देखी जाती है। तो इस प्रकार के सवाल मैम हमारे पेपर में आए भी हैं और आने की संभावना भी है। जिनका भी आंसर कालमेट था बिल्कुल सही यहाँ पर हो जाएगा। चलिए अब एक बार मुझे कमेंट सेक्शन में ये बता दो कितने मानते हैं कि ये टॉपिक टफ है। क्यों भाई? क्योंकि बहुत लोगों को ये लगता है कि मैम देखिए ये जो टॉपिक है ना जिसमें हम टिश्यू के बारे में पढ़ते हैं, ये टॉपिक अपने आप में एक टफ टॉपिक है। कितने लोगों को लगता है या किसी को ऐसा लगता है कि मैम आज तक ना मुझे टॉपिक समझ में ही नहीं आया है। जिसको नहीं आया है आप बस कलम किताब लेके बैठना और ये समझना कि हम कैसे इस पूरे टॉपिक को यहाँ पर कवर कर रहे हैं। ठीक है, अब तक आया हो या ना आया हो, लेकिन मैम आज यहाँ पर जरूर आ जाएगा। तो देखिए सबसे पहले और सबसे छोटी बात कि मैम पूरी बॉडी की, पूरे जीवन काल में जितने भी अलग अलग जीवित जीव हैं, इन सभी की सबसे छोटी इकाई क्या होती है? बताओ जरा एक बार कमेंट में, फटाफट से बताओ सबसे छोटी इकाई क्या है। तो आपने कहा मैम सेल है, बहुत बढ़िया। देखो आंसर आने भी यहाँ पर शुरू हो गए हैं। लेकिन अगर मैं आपसे कहूँ कि भाई मान लो मेरे पास ना एक सेल है, ठीक है, मैंने आपसे कहा मेरे पास एक सेल है, एक सेल तक तो मैम कहानी ठीक थी, इसको मैं कह सकती हूँ मूल इकाई या फिर बेसिक यूनिट यहाँ पर। अब मैं अगर आपसे बोलूं कि देखिए ये तो एक सेल था मेरे पास, मैंने इस एक जैसे, मतलब इस एक सेल के जैसे अलग अलग सेल्स का समूह बनाना शुरू कर दिया। मैंने कहा ठीक है यार, एक सेल नहीं, यहाँ पर एक लो, दो लो, तीन लो, चार लो, पांच ले लो, छह ले लो, सात ले लो, मतलब जितने भी सेल्स मैं यहाँ पर ले सकती हूँ, ये सारे क्या बन गए, ये अलग अलग सेल्स का एक समूह बन करके तैयार हो गया। मतलब मैं कह सकती हूँ कि एक ग्रुप बन गया। बोलो हाँ कि ना भाई, है कि नहीं कि मैम ये ना एक ग्रुप बन गया। लेकिन इसको अगर मैं कह रही हूं कोशिकाओं का समूह, ठीक है, इसको अगर मैं कह सकती हूं कोशिकाओं का समूह है ये, इसी के साथ इसकी खास फीचर यहां पर क्या होना चाहिए कि मैम अभी कोई बफरिंग नहीं है, I hope कि अभी सब कुछ ठीक है। चलो अब सब कुछ ठीक है। एक काम कर देना, देखो अपने भाई बंधुओं तक, दोस्तों, यारों सभी तक सेशन को ना एक बार जल्दी से जाओ और शेयर करके आ जाओ, किसी की नज़र नहीं है यहाँ पर, सिर्फ आपका कुछ नेटवर्क फ्लक्चुएशंस थे। अभी सब कुछ ठीक है, अभी I hope कि आप लोगों को बढ़िया से दिखाई सुनाई सब कुछ दे रहा है। ऑल राइट, सेशन को एक बार जल्दी से देखो, जिन्होंने भी क्लास नहीं शेयर करी है वो जल्दी से एक बार शेयर साथ में कर देंगे। हम बात कर रहे हैं अपने बेसिक से एक टॉपिक के बारे में जिसका नाम है टिश्यू। जैसे आपको डर देख करके डर घबराहट लगती है, लेकिन मैम बहुत आसानी से इसको हम यहाँ पर समझने वाले हैं। मैंने आपसे कहा कि मेरे पास ये क्या है, एक बेसिक इकाई है जिसको मैंने सेल कहा, लेकिन इस जैसी, जैसे मान लीजिए अगर ये सेल काम कर रही है पाचन का, तो मैं इसके जैसी ढेर सारी सेल्स ले लूंगी जो कि किसका काम कर रही होंगी मैम, पाचन का ही काम कर रही होंगी। इसका मतलब उनका कार्य क्या है, समान है। ऐसा ना हो कि एक सेल पाचन करा रही है तो दूसरा एक्सक्रीशन या उत्सर्जन करा रही है। सब सेम काम करने वाली एक जैसी सेल जिनकी उत्पत्ति भी, जो बनी भी एक ही जगह से हो, उसको नाम कहा जाता है टिश्यू, यानी कि ऊतक। ये जो टॉपिक आज हम पढ़ रहे हैं ना, टिश्यू जिसको कहा जाता है, ऊतक जिसको हम हिंदी में कहते हैं, इसकी अगर एक्चुअल डेफिनेशन देखी जाए तो भाई देखो कोशिकाओं का समूह है पहली चीज, दूसरा जिसकी उत्पत्ति समान है यानी कि they have same origin, और तीसरा पार्ट मैं क्या लिख सकती हूं, जो कि समान कार्य करते हैं। क्या करते हैं, समान कार्य करते हैं। तो हम इसकी डेफिनेशन को तीनों पार्ट को अलग-अलग हम यहाँ पर समझ गए कि ये काम क्या कर रहे हैं और किस प्रकार से इनकी उत्पत्ति है। यानी कि आप लिख सकते हो टिश्यू को group of cells having similar origin and function. क्या इतनी डेफिनेशन सबको क्लियर हुई कि नहीं हुई, एक बार बताओ मुझे फटाफट से। क्यों भाई जल्दी से बताओ, सबको क्लियर हुई कि मैम टिश्यू क्या है? आज जो हम पढ़ने जा रहे हैं, अब तक हमने सेल पढ़ा था और बहुत डिटेल में बहुत बढ़िया से पढ़ा था। मुझे बता दो कि यहाँ पर तो नहीं बेटा कोई बफरिंग नहीं है, सब कुछ ठीक है, राइट। एक बार रिफ्रेश कर लेना अगर किसी को भी बफरिंग यहाँ पर लग रही है।
चलिए, तो हमने कहा टिश्यू किससे बना है मैम? कोशिकाओं का एक समूह बना है। डेफिनेटली इसके भी अध्ययन होते हैं और इसके भी अध्ययन की एक शाखा है। तो अगर आपसे ये पूछा जाए कि इसका अध्ययन जो होता है उसकी हम किस शाखा के अंदर बात करते हैं, तो आप लिख सकते हैं स्टडी ऑफ टिश्यू को हिस्टोलॉजी नाम से जाना जाता है। ठीक है, हिस्टोलॉजी के नाम से जाना जाता है। हिंदी में अगर मैं बात करूं तो इसको कहते हैं ऊतक विज्ञान, यानी कि ऊतक का अध्ययन क्या है, ऊतक विज्ञान यहां पर हो जाएगा। बोलो बात क्लियर हो रही है कि नहीं हो रही है? जल्दी जल्दी से बताओ एक बार। ठीक, ऐसी जब हम सेल का अध्ययन करते हैं तो साइटोलॉजी कहते हैं। अब ये जो टिश्यू है ना, ये आपस में सेल से मिलकर के बने हुए हैं। ये टिश्यू प्लांट में भी होते हैं, ये टिश्यू एनिमल में भी होते हैं। मतलब पादप के अलग ऊतक हैं और जंतुओं के अलग ऊतक हैं। आज के सेशन में हम प्लांट के टिश्यूज को पहले पढ़ते हैं कि प्लांट में जो टिश्यू होते हैं ना वो कैसे बनते हैं। एक सेल में तो विभाजन मैम हम जानते ही हैं कि अगर एक कोशिका डिवाइड होती है तो कुछ इस प्रकार से दिखाई देती है कि एक सेल आपस में टूटती है दो सेल्स में, दो सेल से और चार, चार से और आठ, ये कोशिकाओं में विभाजन था जो हमने माइटोसिस और मियोसिस के नाम से पढ़ा था। बात समझ आ रही है? तो यहाँ पे जो हम बात करने वाले हैं वो करने वाले हैं किसके बारे में, प्लांट के ग्रोथ के बारे में। देखो तुम जानते हो कि कोई भी पौधा है, कोई भी बीज है, अगर उसको तुम अंकुरित करने की बात करो या उससे एक पौधा बनाने की बात करो तो ये स्टेजेस धीरे धीरे होती है। मतलब हम एकदम से तो पौधा पूरा नहीं बन पाता। जैसे एक बच्चे का विकास हर महीने हर दिन बढ़ता चला जाता है, डेली बेसिस पे ग्रोथ होती है, ऐसे ही आपको इस प्लांट के अंदर दिखाई दे रही है। ये दिख रही है आपको एकदम से, लेकिन इसमें भी समय यहाँ पर लगता है। तो इसी प्रकार से जब हम किसी भी प्लांट के अंदर बात करते हैं तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि भाई टिश्यूज जो हैं वो अलग-अलग प्रकार से इसकी ग्रोथ में मदद कर रहे हैं। ये पूरी इसकी डेफिनेशन है, ये पीडीएफ आपको मिल जाएगी, जो लिखना चाहते हैं वो वहां से भी इसको नोट कर सकते हैं। आधों को ये लग रहा है कि मैडम आज संडे है, आज क्लास नहीं होगी। मैंने तुमसे कहा था संडे हो चाहे मंडे हो, ये 21 दिन तुम्हें अपने देने हैं। आप अपने पूरी तरीके से साइंस के पोर्शन को यहाँ पे कवर कर पाएंगे, वो चैप्टर्स जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हैं। ठीक है, तो ये मत सोचना कि मैम एक दिन हमारा छूट जाए, संडे रह जाए, आप छुट्टी कर दो, हो ही नहीं सकता है। हर दिन प्रॉपर आपकी डेली थ्योरी बेसिस पे जैसे क्लास में पहले करा रही थी ऐसे ही आपकी अब कराऊंगी, राइट। हमने यहाँ बात की, इसी, इसी के साथ ना आपसे ये भी पूछा जाता है कि देखो फादर ऑफ हिस्टोलॉजी किसे कहा जाता है, तो वहां एक नाम आता है कार्ल मेयर का। ठीक है, कार्ल मेयर का नाम आता है जिन्होंने शब्द दिया था हिस्टोलॉजी। बिचत का नाम आता है जिन्हें हम कहते हैं कि ये जनक कहे जाते हैं, ऊतक विज्ञान के जनक के नाम से जाने जाते हैं। तो सबसे पहले ऊतक का विकास, या मैं कह सकती हूँ कि भाई जो टिश्यू है उसके जनक कौन थे यहाँ पर, तो ये दो नाम तुम्हें याद रखने हैं, फादर ऑफ हिस्टोलॉजी के नाम से कार्ल मेयर, और एक आपका हो जाएगा यहाँ पर बिचत का नाम, जो कि एक फ्रांस के वैज्ञानिक थे जिन्होंने सबसे पहली बार इसकी खोज करी और धीरे धीरे करके यहाँ पर इस पूरे टिश्यू को प्लांट और एनिमल्स के अंदर डिस्कवर किया था। अब मैम ये भी हम समझ गए कि किस प्रकार से एक प्लांट ग्रोथ करता है, लेकिन प्लांट में जो टिश्यू पाए जाते हैं ना वो दो प्रकार से होते हैं, मतलब मेनली मैं उसको दो भागों में विभाजित कर सकती हूँ। ये बात तो आप जानते हैं कि टिश्यू ग्रुप ऑफ सेल्स है, लेकिन एक बात बताइए, पौधे में जब विकास होता है तो वो पूरी तरीके से होता है। आप जब किसी प्लांट को देखते हो तो आप यही तो कहते हो कि मैम ये मेरे पास एक पौधा है जिसमें नीचे की तरफ जड़ें हैं, यहाँ बीच में कुछ इसकी पत्तियां भी निकली होंगी, ऊपर की तरफ पूरा इसका जो भाग है वो आपको नजर आ रहा है, कुछ ऐसा ही कहते हो। इस भाग को कहते हैं कि ये तना है, इसे हम पत्ती के रूप में जानते हैं, और नीचे यहाँ इसके धरती के नीचे जो भी आपको दिख रही हैं इन्हें हम जड़ कहते हैं या फिर रूट कहते हैं। आप यही तीन भाग कहते हैं, क्यों भाई यही तीन भाग दिखाई देते हैं, ये आपकी लीव्स हैं, ठीक है, जड़, तना और पत्ती, ये मुख्य भाग किसी भी पादप के अंदर नजर आएगा। लेकिन मैम क्या तीनों की ग्रोथ एक साथ होगी कि जड़ें भी एक साथ बन गई, तना भी एक साथ बन गया? नहीं, यहाँ पर हम दो मुख्य भागों को जानेंगे। देखो एक छोटी सी बात मुझे यहाँ पर बताओ, ये आप पूरा फ्लो चार्ट देख सकते हो, ठीक है। कभी-कभी क्या होता है कि मैम हम ना चीज़ों को लिख लेते हैं, पूरी थ्योरी बना लेते हैं, लेकिन उससे ज़्यादा इजी वे मुझे लगता है जब हम फ्लो चार्ट के थ्रू पूरी स्टडी को यहाँ पर करते हैं। फ्लो चार्ट से आपके माइंड में एक मैप बनता है और हमेशा कोशिश यही करना पॉइंट्स में आप अपने थ्योरी को भी अगर नोट्स बना रहे हो तो पॉइंट्स में लिखो, और इसी के साथ साथ अगर आप फ्लो चार्ट बनाएंगे तो और ज़्यादा ईजी आप लोगों को यहाँ पर याद करने के लिए हो जाएगा, ठीक है। अब प्लांट के अंदर जो ग्रोथ होती है ना उसको मैं दो भागों में यहाँ पर बांटूंगी। देखो अगर मान लो एक छोटे बच्चे की बात की जाए, बच्चे को कहा जाता है कि भाई देखो दूध वूध पीना शुरू कर दो, धीरे धीरे करके तुम्हारी हाइट बढ़ जाएगी, तुम्हारी जो ग्रोथ है वो यहाँ पर हो जाएगी। लेकिन आपने ये भी सुना होगा कि भाई 20 से 21 साल तक एक व्यक्ति, एक युवा जब तक नहीं बन जाता तब तक उसकी हाइट बढ़ती रहती है और एक टाइम पर आकर के उसकी हाइट बढ़ना बंद हो जाती है। क्या ये बात सबने सुनी है कि नहीं? क्यों भाई जल्दी से बताओ मुझे एक बार। सबने यही सुना है कि भाई 20-21 साल तक तुम्हारी हाइट बढ़ेगी, इसके बाद तुम्हारी हाइट नहीं बढ़ेगी। क्यों भाई ऐसा क्यों होता है? ये मानते हैं कि हमारी बॉडी में, भाई मानव की अगर मैं बात करूं तो मानव की बॉडी में जो हार्मोन्स होते हैं ना वो बनकर के तैयार हो जाते हैं, उसके बाद फिर फर्दर सिर्फ मैच्योर होते हैं, वो परिपक्व होते रहते हैं, लेकिन फिर उनमें डिवीजन नहीं होता, फिर उनमें विभाजन नहीं होता। ये सेम चीज हम प्लांट्स में देखते हैं। देखिए पहला इसमें जो ऊतक बनता है उस ऊतक का नाम होता है विभाज्योतिकी ऊतक या मेरिस्टेमेटिक टिश्यू। कि प्लांट के टिश्यू को मैंने दो भागों में बांट दिया, पहला है मेरिस्टेमेटिक यानी कि विभाज्योतिकी, दूसरा कहा जाता है स्थायी ऊतक। सिर्फ अगर मैं इन दोनों की बात करूं तो इन दोनों में एक छोटा सा फर्क है। फर्क क्या है कि मैम ये जो मेरिस्टेमेटिक सेल्स होते हैं ना, या जो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू होता है हमारा, जिसमें नाम में ही आ रहा है विभाज्योतिकी, यानी कि उसमें विभाजन हो सकता है। अगर मैं आपसे ये कहूं कि भाई देखो विभाज्योतिकी ऊतक के अंदर जितने भी प्लांट के भाग हैं उसमें कैपेबिलिटी होती है, क्षमता होती है कि वो प्लांट को ग्रो करा सकते हैं।
एक पॉइंट तक, ठीक है। लेकिन जब तक उसके अंदर डिवीजन हो रहा है, पौधा थोड़ा सा बढ़ गया, पौधे की लंबाई लगभग एक एवरेज प्लांट की तरह दिखाई दे रही है, उसके बाद एक पॉइंट ऐसा आएगा जहां पर जाकर के वो ग्रोथ करना बंद कर देंगे। फिर वो सिर्फ क्या होता है कि भाई उनकी जितनी लंबाई बढ़नी थी पौधे की बढ़ गई, उसके बाद सिर्फ वो अपनी शाखाओं में बढ़ता है, केवल उसके अंदर एक ग्रोथ का फैक्टर देखा जाता है, लंबाई और नहीं बढ़ती। क्या ये बात समझ आ रही है कि नहीं? तो सेम चीज होती है मैम इन दोनों के अंदर, राइट। सबसे पहले अगर मैं मेरिस्टेमेटिक टिश्यू को देखूं तो ये समझिएगा कि मेरिस्टेमेटिक टिश्यू हमेशा क्या करेगा, सेल डिवीजन करेगा। इसके पास क्षमता होती है कोशिका विभाजन करने की, लेकिन ये उस हद तक कोशिकाओं में विभाजन कर लेता है कि इसके बाद एक पॉइंट ऐसा आता है जब ये विभाजित होना बंद हो जाते हैं, और तब ये किसमें परिवर्तित हो जाते हैं, तब ये परिवर्तित हो जाते हैं आपके स्थायी ऊतक के अंदर, यानी कि परमानेंट टिश्यू के अंदर। बोलो कॉन्सेप्ट समझेगी नहीं? जल्दी से बताओ एक बार। मैम जी आपका फाउंडेशन पढ़ना चाहता हूँ। देखिए फाउंडेशन की अगर मैं बात करूँ ना, ये 21 दिन भी आपके फाउंडेशन से कम नहीं है। अगर आप में स्टार्टिंग से आप चाहते हो कि मैम मेरे को बिल्कुल शुरू से बायोलॉजी बिल्कुल नहीं आती है और मैं करना चाहता हूँ, एक फाउंडेशन बेसिस पर ही आप इस मैराथन को, जो 21 दिन 21 मैराथन आपकी रहेगी, आज 12 क्लासेस आप लोगों की हो जाएंगी, तो आप इन क्लासेस को शुरू से लेकर के 22वें दिन तक कवर कर लेना, ताकि आपका एक फाउंडेशन, एक बेसिस जो है वो आपका स्ट्रांग हो जाए, राइट। तो जो भी चाहते हैं वो इस काम को जरूर करो और अपने इस सीरीज से, इस मैराथन से आप अपने टॉपिक्स को साथ में कवर कर सकते हैं, ठीक है। प्लांट डिजीज से भी क्वेश्चन, मैं सब कुछ अभी मैं तुम्हें बोला ना कि देखो बीमारियां अगर हमने एनिमल्स की पढ़ी हैं तो प्लांट की भी पढ़ेंगे, हम हर प्रकार से हर टॉपिक को यहाँ पे कवर करेंगे। पहले थोड़ी देर के लिए ना समझ लिया करो, उसके बाद फिर, फिर बाकी की चीजें आप अपनी बता दिया करें कि मैम ये समस्या है या ये नहीं है। सेशन डेली होगा, सेम टाइम सेम जगह, सुबह के 11 बजे। क्लास को शेयर जरूर कर देना अपने हर दोस्त यार तक जो अभी तक नहीं आए हैं ये सोचकर कि आज संडे है। और ईमानदारी से अगर दिल से क्लास पसंद आ रही हो तो लाइक वाला बटन आप सभी जरूर से दबा दें, ठीक है। ये काम आपके हैं। हम आगे बढ़ते हैं मेरिस्टेमेटिक टिश्यू की तरफ। मेरिस्टेमेटिक टिश्यू को भी मैं फर्दर देखो तीन भागों में बांट रही हूँ। तीन कौन कौन से? एक एपिकल है, एक इंटरकैलरी है, एक लेटरल है। मैम ये क्या होते हैं आप हमें बिल्कुल सिंपल भाषा में समझा दो। अब देखो जरा यहाँ पे मैंने तुमसे कहा कि मेरिस्टेमेटिक टिश्यू यानी कि विभाज्योतिकी ऊतक। विभाज्योतिकी मतलब इसमें विभाजन हो रहा है, कंटिन्यूअसली आपके जो सेल्स हैं वो डिवाइड हो रहे हैं और डिवाइड हो रहे हैं तो इसके अंदर ग्रोथ हो रही है, ठीक है। अब जरा इस पौधे को देखो, इसका एक भाग है बिल्कुल इसका शीर्ष वाला भाग यानी कि एपिकल वाला भाग, जो इसके टॉप मोस्ट पोजीशन पे आपको दिखाई दे रहा है। पहला पार्ट जो होता है कि कभी भी सूरजमुखी देखो, आप सबने देखा होगा, सूरजमुखी का मुख नाम में ही आ रहा है ना, सूरज की तरफ उसका मुख हो जाता है। मान लीजिए सन की डायरेक्शन इस साइड पर है, ठीक है, तो प्लांट भी इधर की तरफ ग्रो करने लग जाएगा। मान लो ये सन इधर से इधर चला गया तो ये पौधा भी इधर की तरफ मुड़ जाता है। कहने का मतलब क्या है कि जहां पर सूरज होगा वहां पर इसका मुख भी टर्न हो जाता है।
तो कई बार ये जो एपिकल वाला भाग होता है ना, यहीं से पौधे की लंबाई भी बढ़ती है और यहाँ पर कुछ ऐसे हार्मोन पाए जाते हैं जिसकी वजह से, जिनकी मदद से आपके प्लांट के अंदर मूवमेंट भी दिखाई देती है। तो इसको कहते हैं एपिकल वाला भाग कि प्लांट अगर मेरे पास है तो ये ऊपर लंबाई से कितना बढ़ सकता है, इस भाग को एपिकल मेरिस्टेम कहा। बोलो क्लियर हुआ? फिर आता है कि मैम ये जो मुझे नीचे की तरफ भाग दिख रहा है, देखो एक पॉइंट तक ही तो आकर के आपका जो प्लांट है वो लंबाई में बढ़ेगा, उसके बाद ये नीचे चौड़ाई में बढ़ना शुरू हो जाता है कि मैम कुछ टाइम तक तो हमारा जो प्लांट है उसकी ग्रोथ हो रही थी किस प्रकार से कि वो हाइट में बढ़ता जा रहा था, फिर एक मोमेंट आएगा जब इसकी गर्थ बढ़नी शुरू हो जाएगी, मतलब ये यहाँ से नीचे से धीरे धीरे करके बढ़ना शुरू होता है। यहाँ इस ग्रोथ का काम होता है लेटरल मेरिस्टेम का। याद रखना इस वाले भाग को कहते हैं लेटरल मेरिस्टेम, यानी कि यहाँ पर जितने भी ऊतक होंगे ना उसमें विभाजन भी हो रहा होगा और वो इस प्रकार से यहाँ पर गर्थ को बढ़ाने में मदद करते हैं। तीसरा भाग ये जो बीच में आ रहा है, तो मैंने नाम में कह दिया इंटर है, इंटर कैलरी इसको कह सकते हैं। इसके अंदर मैम ये वाले जो भाग होते हैं, मतलब एक जगह से पत्ती निकल रही है, एक पत्ती यहाँ से निकल रही है, तो इस भाग को जहां से पत्ती निकलती है उसको नोड का भाग कहते हैं। और मान लो मैं यहाँ से भी एक पत्ती अगर निकाल दूं तो एक नोड ये हो गया, एक नोड ये हो गया, इन दोनों के बीच वाले भाग को कहते हैं इंटर नोड। और डेफिनेटली मैम यहां पर पाया जाता है हमारा ये इंटर कैलरी मेरिस्टेम। बोलिए बात समझ आ रही है कि नहीं, जल्दी से बताओ, फटाफट से बताओ, कोई इतनी बात में समझ। तो भाई देखो ये तीन भाग होते हैं। अब इसी को हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि अगर मैं सबसे पहले भाग के बारे में बात करूं मेरिस्टेमेटिक, तो आप लिख सकते हैं कि यहाँ पर क्या हो रहा है, इसके सेल्स कंटिन्यूअसली डिवाइड करते रहते हैं और जब तक इसमें डिवीजन होता है ये आगे जाकर के परमानेंट ऊतक में बदल जाते हैं। ठीक है, वे विभाजित हो सकते हैं और इनकी कोशिकाएं पूरे जीवन भर डिवाइड होने के बाद अलग हो जाती हैं और स्थायी ऊतक को बना लेती हैं। इनके अगर कोशिकाओं को देखें, भाई मैंने यही तो कहा है कि एक प्रकार का टिश्यू है और टिश्यू है तो इसके अंदर छोटे छोटे से सेल्स होंगे, तो इसकी जो कोशिका की दीवार होती है ना, बाहर की तरफ जो इसकी भित्ति होती है वो पतली होती है, याद रखना। इसकी सेल जो होती है वो पतली होती है और सेल्यूलोज से मिलकर के बनी हुई होती है। आरजी स्टेट एग्जाम पे प्रैक्टिस क्लास हो रहे हैं क्या? हाँ भाई, रेलवे की प्रैक्टिस क्लास तुम्हारी डेली शाम पाँच बजे मैं आरजी स्टेट एग्जाम्स पे करवा रही हूँ। वहां पे आप अपने रेलवे ALP RPF के लिए प्रैक्टिस सेट कर सकते हो। ठीक है, प्रैक्टिस सेट मतलब उसमें हम क्वेश्चंस की सीरीज शुरू किए हैं, तो आप अपने आरजी स्टेट एग्जाम चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। वहां पर शाम पांच बजे मैं आप लोग की डेली प्रैक्टिस सेट जो है साइंस की वो करा रही हूँ। ठीक है भाई, चलिए तो इसको हम यहाँ पर लिख सकते हैं, स्क्रीनशॉट जो लेना चाहते हैं वो स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
क्लियर है भाई? तो इसे कहा हमने सबसे पहला भाग मेरिस्टेमेटिक टिश्यू। मेरिस्टेमेटिक के हमने तीन भाग देखे, जिसमें सबसे पहला भाग आता है आपका कुछ इस प्रकार से, जिसको हम शीर्ष विभाजक कहते हैं। शीर्ष विभाजक का मतलब क्या होता है कि मैम ये ग्रोइंग टिप्स पे पाया जाता है तने की और जड़ों की। ऊपर से तने को बढ़ा रहा होगा लंबाई में और नीचे से जो इसकी जड़ें निकल रही हैं उनको भी बढ़ा रहा होगा। तो लगभग दोनों जगह पर ये आपका पाया जाता है और ग्रोथ पे मदद करता है। ठीक है, अगला भाग जो आता है उसको मैंने कहा लेटरल, ये साइड्स में पाया जाता है और ये गर्थ में जो इसकी परिधि में वृद्धि होती है उसमें ये यहाँ पर जिम्मेदार होता है। इसी प्रकार से अगला वाला इंटरकैलरी है जो कि किसी ना किसी बीच में नोड या इंटरनोड पे आपका उपस्थित होता है। ठीक है, तो मैम ये वाले भाग होते हैं प्लांट्स में। अब इसके बाद जो आता है ना उसे हम कहते हैं स्थायी ऊतक, मतलब जितना विभाजन होना था मैम यहाँ पर हो चुका। अब क्या बनेगा, अब ये बन जाएगा आपका परमानेंट टिश्यू। बोलो भाई कहानी क्लियर हो रही है कि नहीं, जल्दी से बताओ। तो मैम मैंने ना प्लांट के ऊतक को, पादप के ऊतक को पहला भाग बनाया जिसका नाम दिया आपका मेरिस्टेमेटिक। मेरिस्टेमेटिक में मैंने तीन भाग बताए आपको, ठीक है। अब इसके बाद जो आता है उसको हम नाम देते हैं नंबर दूसरा स्थायी या फिर permanent tissue. Permanent tissue, permanent tissue जो होते हैं ना, देखो ये भी दो प्रकार के होते हैं कि या तो वो स्थायी ऊतक सरल होगा या फिर वो स्थायी ऊतक जटिल भी हो सकता है। कुछ लोगों को जब भी अपने मंजिल तक, अपने लक्ष्य तक पाना चाहते हैं ना, और जो वाकई में सोच के बैठे हैं कि मैम 2024 में सिलेक्शन हमें अपना चाहिए, उनको टॉपिक से मतलब होता है, उनको अपने नोट से मतलब होता है। उन्हें इस बात से मतलब नहीं है कि मेरे आसपास में कौन है, कितने साथी मेरे साथ हैं, या फिर मैम टॉपिक इंटरेस्टिंग है या बोरिंग है। तो मुझे एक छोटी सी बात बताओ, टॉपिक भले ही कितना भी टफ हो, कितना भी इंटरेस्टिंग क्यों ना हो, जब पेपर में आएगा तो नंबर तो देगा ना मैम। लोगों को गणित नहीं पसंद होती, पढ़नी पड़ती है, लोगों को साइंस नहीं पसंद होती, पढ़नी पड़ती है। और मैम जब बात आती है थोड़े से कि कहीं पर भी कुछ कठिन शब्द आ रहे हैं या टफ चीज़ें आ रही हैं, तो आप अगर ये सोच के बैठे हो ना कि चलो छोड़ देता हूँ, एक नंबर में दो नंबर में क्या फ़र्क पड़ जाएगा, तुम्हारे साथ में ना लाखों बैठे हैं जो तैयारी कर रहे हैं। इस बात का ध्यान रखना, तुमने एक सवाल छोड़ा और तुम्हारे साथ वो जो लाखों कम्पीट कर रहे हैं ना, उनके शायद उसी से नंबर सिलेक्शन में आ जाएगा। ठीक है, तो कभी भी किसी भी चीज को गलत नहीं सोचना है कि मैम ये टॉपिक छोड़ देता हूं। जहां तुमने छोड़ा वहां तुम्हारे नंबर भी उसी प्रकार से छूट जाएंगे, क्योंकि कराया तुम्हें वो नहीं जा रहा जो कि आपको एडवांस लेवल हो या बहुत ज्यादा तुम्हें डॉक्टरी की पढ़ाई करा दे या तुम्हें पीएचडी करा दे। तुम्हें वो पढ़ाया जा रहा है जो रेलवे के एक एक पीवाईक्यू में आया है। और तुम्हें अभी जब मैं सवाल कराऊंगी तो ये भी बता दूंगी कि कहाँ कहाँ ये क्वेश्चन आपके आए हैं। इसी थ्योरी से आप लोगों के क्वेश्चन जो है वो पूछे गए हैं। समझ पा रहे हो कि नहीं? ये पूरी मैं पीडीएफ आप लोगों को पहुंचा दूंगी।
अगर ये पीडीएफ आपको चाहिए तो मैं आपको पहुंचा दूंगी, आप लोग के टेलीग्राम चैनल पर ये मिल जाएगी, अपने नोट्स साथ में आप सब बना सकते हो, राइट। तो इसीलिए ध्यान यहाँ दे लो, जिन्होंने क्लास को नहीं पहुंचाया हो शेयर कर देना, ताकि बाकी भी यहाँ पर जो फ्री में इतना कंटेंट आप लोगों के लिए दिया जा रहा है ना, ये मेहनत सिर्फ यही सोच कर है कि इस बार सारे सिलेक्शन जो हैं वो आप लोगों के हो जाएं, चाहे कोई भी भर्ती का टारगेट आप कर रहे हो। फिर कहोगे मैम साइंस समझ में नहीं आई थी, हमने ध्यान ही नहीं दिया था। ध्यान तो इनका बाकी चीजों में लगा हुआ है कि मैम सौ क्वेश्चन करा दो ऐसे, टॉप थाउजेंड क्वेश्चन करा दो ऐसे। मैं भरोसा नहीं करती इन चीजों पर। देखो एसएससी का भी पेपर आने वाला है, ठीक है, मेरा मोटिव यही है कि पहले थ्योरी कवर कर लो, फिर मैं तुम्हें ढेरों क्वेश्चन कराऊंगी, लेकिन सिर्फ मैं तुम्हें क्वेश्चंस के बेसिस पे पेपर देने अपने साथ तो नहीं भेज सकती, राइट। तो भाई पहले समझ लो कॉन्सेप्ट क्या है, फिर अपने यहाँ जितने सवाल लेते हैं उन्हें हम लगाएंगे। स्थायी उत्तक की बात की, पहला स्थायी उत्तक कौन सा आता है जिसे हम कहते हैं सरल स्थायी, सिंपल परमानेंट, और दूसरे होते हैं जिन्हें आप कहते हैं जटिल परमानेंट, कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू। ये होते हैं सरल स्थायी और ये होते हैं जटिल स्थायी। इन दोनों में क्या फर्क है? अगर मैं सिंपल परमानेंट की बात करूं, मैम सरल तो है, है ना, इसके भी मैं तीन भाग बताऊंगी, जिसमें एक आता है पैरेन्काइमा, एक आता है कॉलेनकाइमा, एक आता है स्क्लेरेन्काइमा। मैम फर्क क्या है? अब देखो मैं तुम्हें एक छोटा सा फर्क समझाती हूँ। मान लीजिए आपके पास एक प्रकार के सेल्स तो ये हैं जहां पर तुम्हें लग रहा है कि मैम बढ़िया अच्छा खासा स्पेस है यहाँ तो, क्यों भाई यहाँ पर स्पेस दिखाई दे रहा है सबको, इन सारे सेल्स में स्पेस दिख रहा है, आप बोलोगे अरे वाह यार यहाँ तो काफी अच्छा स्पेस है। मतलब ये क्या है, बड़े पतले पतले से सेल्स होते हैं कुछ, ये थोड़े से खाना पीना थोड़ा कम खाते हैं, पतले पतले से आराम से हंसते खेलते रहते हैं, एक दूसरे से वार्तालाप करते रहते हैं। देखो पूरी तरह से यहाँ पर स्पेस दिख रहा है आप सभी को, ठीक है मैम, थोड़ा नहीं है काफी सारा स्पेस है, ठीक है भाई। इस वाले सेल की अगर मैं दीवार देखूंगी तो इन सारे सेल्स की दीवार पतली पतली दिख रही है, बिल्कुल दिख रही है मैम। अब मान लो इन्होंने ना, अभी तक तो ये डाइटिंग पे थे, अब इन्होंने थोड़ा भोजन खाना शुरू कर दिया, अब ये थोड़ा सा डाइटिंग से बचने लगे कि नहीं यार डाइटिंग वाइटिंग बहुत हो गई, चलो थोड़ा खाना पीना, थोड़ा जंक फूड खा लिया जाए। जब इन्होंने थोड़ा सा जंक फूड खाना शुरू किया तो इनके अंदर ना कुछ दो से तीन महीनों में मोटापा बढ़ना शुरू हो गया। अभी तक इसकी सेल क्या थी, पतली सी दीवार दिखाई दे रही है, लेकिन अब अगर मैं बोलूं यहां पर, क्यों भाई तुम्हें थोड़ी मोटी दीवार दिखने लगी और साथ में स्पेस भी क्या हो गया है, कम स्पेस हो गया है। बोलो बोलो हाँ कि ना, जल्दी से बताओ एक बार। मतलब मैम पहले वाले डाइटिंग कर रहे थे, पतली सी कोशिका भित्ति है इनकी और जगह भी इनके बीच में काफी सारी है, अंतः कोशिकीय स्पेस बहुत है। एक छोटा सा मान लीजिए कमरा है जिसमें पांच लोग बैठे हैं, इन पांच छह लोगों के अंदर बहुत पतले पतले लोग हैं तो जगह भी काफी है। लेकिन जैसे ही इन्होंने खाना वाना अच्छे तरह से खाना शुरू किया तो ये मोटे हो गए, इनकी सेल वॉल क्या हो गई है, थोड़ी मोटी हो गई है, साथ में इनके अंदर स्पेस क्या हो गया मैम, कम हो गया, हो गया मैम मैं ना इनसे मिलने आया था कितने टाइम बाद, लगभग एक साल बाद। जब मैं एक साल बाद इनसे मिलने आया तो भाई देखो यहाँ तक तो ये जिंदा थे, मतलब इनका दम घुट रहा था, ये इतने मोटे कमरे में रह रहे थे लेकिन इनका दम घुट रहा था, पर ये जिंदा थे। कुछ साल बाद जब मैंने इनको मिला तो यही वाले सारे सेल जो थे, जो इस बंद कमरे में आपको यहाँ दिख रहे हैं ना, ये सारे सेल क्या हो गए, और ज्यादा मोटे हो गए। कितने मोटे हो गए मैम? इतने मोटे हो गए कि फिर ना यहाँ पर स्पेस ही नहीं बचा, यहाँ पर स्पेस ही नहीं बचा। और जब स्पेस नहीं बचा तो आप कह सकते हो कि भैया जगह नहीं थी, दम घुटने लगा, सेल वॉल इनकी और मोटी हो गई, इनको डेड कहा जाता है, इनको कहा जाता है मृत कोशिकाओं का समूह। ठीक है, तो ये तीन आपके इस प्रकार के सेल्स होते हैं। इसमें पहले वाले का नाम होता है पैरेन्काइमा, पैरेन्काइमा, दूसरा कहलाता है कॉलेनकाइमा और तीसरा कहलाता है आपका स्क्लेरेन्काइमा। अब तक आपने पढ़ा होगा इसके बारे में, या नहीं पढ़ा तो बहुत अच्छी बात है, अगर पढ़ा है तो और आसानी से आपको अब ये समझ में आ गए होंगे। बोलो भाई कितनों को क्लियर हो गया? एक बार जल्दी से कमेंट सेक्शन में थम्स अप का साइन शेयर कर दो जल्दी जल्दी से। मैंने क्यों कहा वो मर गया मैम? ये था लिविंग, ये था जीवित, इसके अंदर जगह थी, स्पेस था। ये वाला भी लिविंग था, इसके अंदर भी थोड़ा बहुत स्पेस था, लेकिन क्योंकि यहाँ पर स्पेस नहीं बचा तो मैं इनको मृत कहती हूँ, मैं इनको डेड कहती हूँ। दो तीन फैक्टर्स पे आपसे इनके बीच का डिफरेंस पूछता है। ये तीनों कहे जाते हैं सरल स्थायी ऊतक, जो हम अभी बात कर रहे थे आपसे कि सिंपल परमानेंट टिश्यू। पहला पैरेन्काइमा है जिसके अंदर स्पेस भी है। अब मान लो स्पेस है तो यहाँ से एयर भी पास हो सकती है, यहाँ पे क्लोरोफिल भी हो सकता है, ठीक है। यहाँ पर इंटर, आप लिख सकते हैं इंटरसेल्यूलर स्पेस प्रेजेंट, ठीक है, अंतःकोशिकीय जगह यहाँ पर उपस्थित होती है। यहाँ पर पूछूँगी कि इंटरसेल्यूलर स्पेस है कि नहीं, तो आप बोलोगे कि यहाँ पर लेस स्पेस है, मतलब स्पेस तो है यार लेकिन देखो थोड़ा सा है। और यहाँ पर there is no intercellular space, अंतःकोशिकीय स्थान यहाँ पर है ही नहीं है। बोलिए समझ में आया कि नहीं आया, जल्दी से बताओ। ठीक है, तो इसी को कहते हैं मैम सरल स्थायी ऊतक के तीन भाग, पैरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा और स्क्लेरेन्काइमा। इसको अगर मैंने विभाजित किया है तो अब मैं इसके बारे में यहाँ पर लिख भी सकती हूँ कि देखिए भैया ये आपके होते हैं परमानेंट टिश्यू, स्थायी ऊतक दो प्रकार के हैं, एक सरल और दूसरा आपके जटिल। सरल वाले को आप लिख सकते हो कि ये सिर्फ और सिर्फ एक प्रकार की कोशिकाओं के बने होते हैं, जो अभी हमने तीन देखे ना, ये सिर्फ एक प्रकार की कोशिकाओं के बने होते हैं और इनको बांटा नहीं जा सकता, इनका आकार निश्चित होता है, इनके अंदर बड़ी रिक्तिकाएं होती हैं, मतलब इनमें स्पेस भी आपको क्या दिख रहा है, ज्यादा दिखाई दे रहा है, और इनकी कोशिका भित्ति पतली और मोटी दोनों हो सकती है, डिपेंड करता है ये कितना भोजन ग्रहण कर रहे हैं, मतलब आम भाषा में कहूं तो डाइटिंग कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। ठीक है मैम, स्पेस होना जरूरी है क्या? नहीं, देखो जरूरी की बात नहीं है, एक के अंदर होता है, एक में नहीं होता और एक में बिल्कुल खत्म हो जाता है।
तो ये तीन प्रकार के भाग हैं, देख रहे हो इसमें स्पेस है, इसमें थोड़ा सा कम हुआ और उसमें बिल्कुल ही खत्म हो जाता है। उसकी आउटर जो सेल वॉल है, जो कोशिका भित्ति है, वो भी मोटी यहाँ पर हो जाती है। ठीक, तो आप इसमें सबसे पहला भाग जब देखेंगे पेरेन्काइमा का, जो अभी हमने समझा, वो सारा कुछ आपके नोट्स में लिखा हुआ भी है। ठीक है, तो इसमें हम क्या देख रहे हैं कि भाई पहले वाले पैरेन्काइमा जिसमें मैंने क्या कहा था आपसे कि स्पेस भी होगा और पतले पतले से सेल्स हैं, उन्हें कहा जाता है कि ये सबसे सरल विशिष्ट कोशिकाओं से बना है, लिविंग है यानी कि जीवित है, अंडाकार इसकी कोशिकाएं हैं और गोलाकार भी आपको ये नजर आती हैं। साथ में क्या कहोगे कि देखो पतली पतली इनकी कोशिका भित्ति होती है और इंटरसेल्यूलर स्पेस यानी कि अंतःकोशिकीय स्थान काफी ज्यादा यहाँ पर दिखाई देता है। तो ये इसके की फीचर्स हैं जो कि हम यहाँ पर देख सकते हैं। क्लोरोप्लास्ट कहाँ पाया जाता है? तो देखो इन्हीं के अंदर होता है, मतलब प्लांट है मैम डेफिनेटली, तो प्लांट के अगर अंदर जगह है कहीं सेल्स के बीच में तो वहां से एयर भी पास हो सकती है, वहां से क्लोरोप्लास्ट भी जा सकता है। अगर यहाँ पर एयर पाई जाएगी यानी कि ये जो मृदुतक होते हैं अगर इनमें वायु पाई जाती है तो इनको एरेनकाइमा कहा जाता है। इसी पैरेन्काइमा में अगर एयर आ गई तो मैं इसको एरेनकाइमा कहूंगी, और अगर यहाँ पे क्लोरोफिल आ गया तो इसको मैं क्लोरेनकाइमा का नाम देती हूँ। तो दो नाम और भी याद रखना, वैसे तो तीन ही है ये, मृदुतनिका और आपका क्लोरन कॉलेनकाइमा स्क्लेरेनकाइमा, लेकिन अगर इसकी कैटेगरी में हवा, वायु या क्लोरोप्लास्ट आ जाए तो इसका नाम मैं परिवर्तित कर सकती हूँ। ठीक है, राइट। तो ये वाले भाग आपके हो गए। इसके अंदर सेल उपस्थित है और जो सेल होते हैं वो आपके किससे बने हुए हैं? सिंपल आपके सेल्यूलोज की कोशिका भित्ति से मिलकर के बने होते हैं। ये पहला भाग है पेरेन्काइमा, ये आप देख सकते हैं इसके अंदर स्पेस भी आपको काफी अच्छा दिखाई दे रहा है। दूसरा वाला भाग आता है जिसको हम कहते हैं क्लोरेनकाइमा। ठीक है, ये तो आपने देख लिया यहाँ पर, एक सेकेंड देखो भाई अगला वाला कॉलेनकाइमा है। कॉलेनकाइमा के अंदर भी क्वेश्चन आता है कि क्या ये जीवित हैं? आप बोलोगे हाँ भाई बिल्कुल हैं। तो ये जीवित हैं, लंबे हैं, अंडाकार हैं, बहुफलकीय आकार के दिखाई देते हैं, मतलब थोड़े से और ज्यादा डेंस हो जाते हैं। पतली कोशिका भित्ति लेकिन आवरण में सेल्यूलोज के साथ पेक्टिन आ जाता है, तो ये थोड़े से मोटे हो जाते हैं। पहली वाली सेल्यूलोज की थी, यहाँ पर सेल्यूलोज के साथ पेक्टिन भी आता है और मैम ये थोड़े से मोटे हो जाते हैं। यहाँ पर रसधानी यानी कि कोई वैक्यूल, कोई रिक्तिका उपस्थित नहीं दिख रही है। यहाँ पर कम अंतरकोशिकीय स्थान है पहले वाले के कंपैरिजन में, और जितने भी युवा पौधे के तने हैं वहां पर यह पाया जाता है। क्वेश्चन आता है कि पौधे में लचीलापन कौन लाएगा? यही वाला लेकर आता है। पौधे के अंदर यांत्रिक सहायता कौन वो करता है, प्रदान करता है, तो कॉलेनकाइमा करेगा। पौधे के अंदर क्लोरोफिल कहाँ हो सकता है मैम? यहाँ पर हो सकता है। ठीक है, कॉलेनकाइमा में लचीलापन, जी हाँ बिल्कुल।
ठीक है, समझ आ रही है कहानी? तो मैम ये दो भाग थे हमारे, पैरेन्काइमा और क्लोरेनकाइमा। अब जो तीसरा भाग आता है ना, उसमें हम लिख सकते हैं कि देखो ये वाला भाग है तुम्हारा स्क्लेरेन्काइमा का, जिसमें तुम्हारे जितने भी सेल्स हैं वो लंबे हैं लेकिन डेड हैं। इनकी खास फीचर क्या है कि मैम ये मृत कोशिकाएं यहाँ पर होती हैं। कैसी है भाई? ये मृत कोशिका है, साथ में लंबी है, नुकीले सिरे के हैं, इसमें लिग्निन आ जाता है सेल्यूलोज के साथ। वहां तक पेक्टिन था, यहाँ सेल्यूलोज और लिग्निन यहाँ पर आ जाता है, जिससे कोशिका भित्ति मोटी हो जाती है। अंतरकोशिकीय स्थान बिल्कुल नहीं है, यांत्रिक सहायता प्रदान करते हैं। तुमने नारियल के ऊपर वाली भूसी देखी है, कोकोनट हस्क जिसको कहते हैं, क्यों भाई बताओ जरा। हाँ भाई जल्दी से बताओ एक बार, कोकोनट का जो बाहर का आप कहते हो कि भाई कोकोनट हस्क है या इसकी भूसी जो हमें दिखाई दे रही है, उसी को नाम दिया जाता है कि वहां पर डेड टिश्यू होता है ना, तो वहां पर ये वाला भाग पाया जाता है जिसको हम स्क्लेरेन्काइमा कहते हैं। तो क्या ये तीन पार्ट आपको क्लियर हुए, पैरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा और स्क्लेरेन्काइमा? मुझे ये बात पर पूरा भरोसा है कि देखो पेपर में अगर सवाल आएगा तो तुम इस बेसिस पर, यानी कि जो हमने डिफरेंस पढ़ा है ना अभी इन तीनों सेल्स का, कि इनमें से लिविंग कौन है और दूसरा इनमें से स्पेस किसके अंदर ज्यादा है, दूसरा कि यहां पर किस किस के बने हैं, इसकी कोशिका भित्ति मात्र एक सेल्यूलोज की बनी है, ठीक है। यहां पर आप बात करेंगे तो सेल्यूलोज के साथ आ जाता है पेक्टिन और यहां पर सेल्यूलोज के साथ आ जाता है लिग्निन, ये और ज्यादा इसको हार्ड कर देता है, कठोर बना देता है। तो ये तीन प्रकार के ऊतक कहलाते हैं आपके सरल स्थायी ऊतक। बताओ समझ आया कि नहीं आया, जल्दी जल्दी से। क्लास तुमने लेट कर दी। नहीं भाई, क्लास का टाइम सेम है, रोज सुबह 11 बजे ही क्लास चलती है और इसी प्रकार से हम सारी थ्योरी को कवर कर रहे हैं। लगभग हमने बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को आपके कवर किया है और अभी तो मैम बहुत कुछ होना बाकी है, यानी कि अभी तो हमारे प्लांट, एनिमल किंगडम, क्लासिफिकेशन, ये बहुत सारे टॉपिक्स हमारे बचे हुए हैं। तो अभी सिर्फ बारहवें दिन की आज क्लास है, इक्कीस दिन में पूरा सिलेबस आप लोगों का, मतलब जो इंपॉर्टेंट भाग है ना उनको वन शॉट सीरीज में हम कवर कर रहे हैं। तो आप में से कोई भी ये मत सोचना कि क्लास आपकी लेट हुई है या छुट्टी हो जाएगी। आधों को ये लग रहा था आज संडे है, तुमने तो संडे बना लिया अपना, क्यों भाई? तुम्हारा संडे तब तक संडे नहीं है, तब तक मंडे मंडे नहीं है जब तक तुम पढ़ नहीं लेते, क्योंकि आपके जीवन में फिलहाल एक ही उद्देश्य होना चाहिए कि मैम मुझे सिलेक्शन लेना है। जब तक मैं वो वर्दी नहीं ले लेता ना जिसके ख्वाब मैं देख रहा हूँ, जिस वजह से मैं अपने माँ बाप से दूर रह रहा हूँ, क्या मज़ा है यार फिर तैयारी करने में। सिर्फ टाइम पास करना है तो तुम और भी अलग तरीके से कर सकते हो, उन माँ बाप के आज सपनों को क्यों खराब करके कर रहे हो? तो मोटिवेशन के लिए कुछ अलग नहीं चाहिए मैम, बस अपने पेरेंट्स हैं वही काफ़ी हैं कि अगर उन्होंने कह दिया कि हाँ जी करनी है तैयारी और तुम आ गए हो ना आज, अगर तुम ये क्लास देख रहे हो इसका मतलब तुम जेन्युइनली चाहते हो कि 2024 में तुम्हारा सिलेक्शन हो, और चाहते हो तो नोट्स कलम किताब रेगुलर सुबह के 11 बजे।
आ जाइए नेक्स्ट भाग पे। तो देखो हम रेगुलर आप लोगों का जो परमानेंट टिश्यू है उसके बारे में बात कर रहे थे, इसके मैंने दो भाग बताए थे। अब तक जो हम पढ़ चुके हैं वो हम पढ़ चुके हैं किस किस के बारे में मैम? मेरिस्टेमेटिक टिश्यू के तीन भाग, एपिकल, इंटरकैलरी, अंतर्वेशी और पार्श्व के बारे में। दूसरा मैंने कहा कि स्थायी ऊतक होते हैं, स्थायी वाले पहले मैंने सिंपल टिश्यू में बांटे, सरल स्थायी ऊतक, एक मृदु मृदुतक कहे जाते हैं, एक स्थूल कोण होते हैं और एक दृढ़ोतक कहे जाते हैं, यानी कि पैरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा और स्क्लेरेन्काइमा के नाम से। इसको मैंने क्या कहा? सिंपल परमानेंट टिश्यू, सरल स्थायी ऊतक। अब इसमें मैं आ जाती हूँ जटिल वाले ऊतक की तरफ, कॉम्प्लेक्स टिश्यू की तरफ। तो तुम्हें पता है कि ये जितने भी कॉम्प्लेक्स टिश्यू होते हैं ना, इसमें दो भाग बहुत इंपॉर्टेंट हैं, एक जाइलम और दूसरा फ्लोएम। आपने आज तक कोई सवाल देखा नहीं देखा, जब भी आप प्रीवियस ईयर या मॉक टेस्ट को देखोगे ना, वहां पर इन दो से क्वेश्चन जरूर आया है, एक जाइलम से और दूसरा फ्लोएम से। और बहुत ही छोटी सी चीज आती है कि कौन किसका कंडक्शन कराता है। आओ जरा देखते हैं। यहां तक मैम हमने कॉलेनकाइमा तक अपना समझ लिया। अब जो जटिल ऊतक होते हैं ना, वो दो प्रकार के होते हैं, एक जाइलम होता है और दूसरा फ्लोएम होता है। मतलब जैसे सरल वाले सिर्फ एक प्रकार के सेल से मिलकर के बने थे, जटिल वाले दो अलग-अलग प्रकार की कोशिकाओं से, या मैं कहूँ बहुत सारी अलग-अलग कोशिकाओं से मिलकर के बने होते हैं। आपसे कहा पूछा जा सकता है कि एक से अधिक प्रकार की कोशिकाओं से बना हुआ जटिल ऊतक होता है, जिसमें जब भी नाम जाइलम का आता है तो तुरंत से बता देना कि देखो भाई, पानी जो है ना वो जाइलम के रास्ते लेकर के जाया जाता है, ये पानी का संवहन कराता है पूरे प्लांट के अंदर। और अगर नाम फ्लोएम का आता है तो आप क्या बताओगे कि एक भोजन का यानी कि खाने का स्थानांतरण कराएगा, उसका ट्रांसपोर्टेशन कराने में ये मदद करता है। तो जाइलम और फ्लोएम को जटिल ऊतक तो मैंने कहा है मैम, लेकिन ये करा क्या रहे हैं? एक पानी ले जा रहा है और दूसरा खाने को लेकर के आ रहा है। ठीक है, चलो तो इस प्रकार से आपको एक जाइलम और एक फ्लोएम दिखाई देता है। देखो मैं अगर कोई भी प्लांट देखूं ना, तो पौधे में जड़ से पानी सींचा जाता है और जड़ जब पानी लेकर के ऊपर आती है तो मैम एक ही दिशा में तो आएगी, यानी कि पानी उन्होंने नीचे से एब्जॉर्ब किया, पानी नीचे से गेन किया और ऊपर तक पूरे प्लांट तक पहुंचा देती है। यही होता है कि नहीं, मुझे बताओ जरा। हाँ भाई जल्दी से बताओ। हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में तुम्हारा पूरा कंटेंट था, हिंदी में भी है इंग्लिश में भी है। जो पीडीएफ आपको दी जाएगी उसमें भी दोनों ही भाषाओं में आपको कंटेंट कंप्लीट यहाँ पर मिलने वाला है। ठीक है, तो ये होता है जाइलम और फ्लोएम। मतलब अगर मैं इस पूरे फ्लो को देखूं ना, तो मेरे अकॉर्डिंग भाई देखिए ये एक प्लांट है, ठीक है, और यहाँ पर मैम मान लो इसकी कोई पत्ती है जहां पर भोजन का निर्माण हो रहा है। अब मुझे एक बात बताओ, जड़ पानी को सींचती है, आप सब जानते हो, तो मैम नीचे से जो पानी जड़ें सींचेंगी वो ऊपर ही तो जाएगा, क्यों भाई?
अगर नीचे से, अगर मैं बोलूं कि पानी ऊपर जा रहा है तो आप कहोगे हाँ मैडम नीचे से ऊपर जाएगा इस तरह, मतलब हर एक भाग में यहाँ पर भी जाएगा और ऊपर की तरफ भी जाएगा। तो मतलब इसका डायरेक्शन क्या हो गया, सिर्फ एक दिशा में मूव कर रहा है। जाइलम केवल एक दिशा में मूव करता है, बोलो हाँ कि ना, ठीक है। लेकिन अगर मैं बोलूं इस पत्ती में खाना बन रहा है, ये पत्ती है जहां पर फोटोसिंथेसिस हो रही है, प्रकाश संश्लेषण हो रहा है, तो मैम यहाँ खाना बनेगा और जो खाना बनेगा वो देखो ऊपर से नीचे भी आएगा, आप बोलोगे बिल्कुल आएगा मैम, और यहाँ से ऊपर भी जाता है। तो आपसे क्या पूछा जाएगा कि देखिए ये काम पानी को ले जाने वाला कौन करता है, जाइलम करता है, मान गए भाई बात को। और ये वाला काम कौन करता है, फ्लोएम करता है। अब वो पूछेगा कि फ्लोएम जो खाना लेकर जा रहा है ये कितनी दिशा में लेके जाता है, तो आप बोलोगे ऊपर भी और नीचे भी, यानी कि द्वि दिशा में इसका मूवमेंट दिखाई देता है, अपवर्ड एंड डाउनवर्ड। बोलिए समझ में आई कहानी कि नहीं? ये दोनों दिशाओं में जाता है। और पूछेगा जाइलम कहाँ जाता है, तो जाइलम केवल एक दिशा में अपवर्ड पोजीशन यहां पर इसकी रहती है। अपवर्ड मतलब नीचे से ऊपर की ओर, नीचे जड़ से पूरे पादप में, ठीक है, एक दिशा में ये गतिशील होता है, ये अपने पानी का संचालन यहाँ पर करता है। जाइलम का काम पानी का संचालन करने का होता है। बोलो कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ कि नहीं हुआ, जल्दी से बताओ मुझे एक बार। मैम साइंस स्पेशल पे लाइव नहीं आती हो आप प्लीज़। नहीं नहीं जीतू भाई, वहाँ सिलेबस जो है ना वो आप लोगों का कंप्लीट हो चुका है, आपका जो साइंस स्पेशल बैच है वो ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है, इसलिए वहाँ पे भी क्लासेस आपकी नहीं चल रही हैं, ठीक है। चलिए तो कहानी क्लियर है। तो मैम ये है हमारे प्लांट में पाए जाने वाले अलग-अलग प्रकार के ऊतक जो कि इस प्लांट के डेवलपमेंट में, इसकी ग्रोथ में क्या करते हैं, मदद करते हैं। अब देखो कुछ इन्हीं से संबंधित इसके भाग भी होते हैं कि भाई अगर मेरे पास जाइलम है तो वो कितने भागों में बटा होगा। हालांकि इन डेप्थ नहीं पूछता, बट इसके नाम जरूर याद रखने हैं आपको कि अगर जाइलम के बारे में पूछा जाए तो इसके चार भाग होते हैं। एक जाइलम का ट्रैकीड होता है, दूसरा जाइलम का वेसल होता है, तीसरा जाइलम के फाइबर और जाइलम का पेरेन्काइमा। ये चार नाम अलग-अलग जाइलम के प्रकार कहे जाते हैं। और ऐसे ही अगर मैं आपसे फ्लोएम की बात करूं तो फ्लोएम के भी चार प्रकार हैं। चार में पहला sieve elements, companion cells, phloem के पेरेन्काइमा और फ्लोएम का फाइबर, ये चार भाग आपके फ्लोएम के कहे जाते हैं। तो मैम कुल मिलाकर के इनकी भी अपनी कैटेगरी है जिन्हें मैंने कहा जटिल स्थायी ऊतक, कॉम्प्लेक्स भी है और आपका परमानेंट टिश्यू भी यहाँ पर ये कहा जाता है।
बोलो कोई समस्या किसी को? जल्दी जल्दी से बताओ यार, मजे आए कि नहीं आए इस टॉपिक को समझने में? अब कौन ऐसा है जिसको अभी भी कोई समस्या इस पूरे चैप्टर में प्लांट के टिश्यूज में लग रही है, तो मुझे कमेंट सेक्शन में एक बार बता देंगे। मैम RPF की वैकेंसी कब आएगी? RPF की वैकेंसी आपकी अभी 15 अप्रैल को देखने को मिल जाएगी, ठीक है। तब तक के लिए आपका फॉर्म फिलिंग शुरू हो रहा है, तब तक अपनी तैयारी में जुट जाइए, क्योंकि मैम ये तैयारी ही है जो हमें अंतिम स्टेज तक, सिलेक्शन तक लेकर के जाने वाली है। आ जाओ जरा, समझ में आ गया ना? आप कुछ सवाल लगा दो कि भैया इसका सही उत्तर क्या होगा। वह उत्तक जिनकी कोशिकाएं पतली होती हैं और अंतरकोशिकीय स्थान पाया जाता है, आंसर करिए जल्दी जल्दी से बताओ। भाई मैंने कहा कि सिंपली प्लांट्स हैं, प्लांट में दो प्रकार के ऊतक हैं, एक मेरिस्टेमेटिक दूसरा परमानेंट। मेरिस्टेमेटिक में विभाजन होता है और जब वो पूरी तरह से विभाजित हो जाते हैं तो बदल जाते हैं स्थायी ऊतक में। मेरिस्टेमेटिक के दो भाग देखे, तीन भाग देखे हमने कि तीन जगह पर, एक एपिकल, इंटरकैलरी और लेटरल। पौधे के तीनों हिस्सों में इसका जो विभाजन है वो हो रहा है, इसकी लंबाई बढ़ रही है, ग्रोथ हो रही है। और दूसरी तरफ जब हमने उसकी बात करी स्थायी ऊतक की, तो वो या तो सरल हो सकते हैं या जटिल हो सकते हैं। सरल में आपके तीन भाग पैरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा, स्क्लेरेन्काइमा और जाइलम और फ्लोएम जटिल के अंदर आ जाते हैं। मैम छोटा सा ही तो चैप्टर था, है ना। अब देखो सी आंसर लगा रहे हैं तो बिल्कुल करेक्ट। इसीलिए कहते हैं थ्योरी पढ़ने के बाद अब तुम कॉन्फिडेंस अपने अंदर देख सकते हो कि मैम अभी पढ़ा था पतली कोशिका भित्ति है और अंतर कोशिकीय स्थान भी पाया जाता है, तो वो किसी और के अंदर नहीं, पैरेन्काइमा वाले ऊतक के अंदर दिखाई देता है। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन पूछ रहा है, hard part of a stem of plant is because of xylem, sclerenchyma, parenchyma या कॉलेनकाइमा। जो तने का भाग एकदम कठोर हो जाता है वो किस वजह से होता है? जल्दी से फटाफट से बताओ। देखो मेरा मानना ये है और मैं आपको भी यही सलाह दूंगी, जहां ट्रिक्स आप लोगों की बनती है वो ट्रिक आपको बिल्कुल बताई जाएगी, लेकिन कई जगह पर ना आप कोशिश ये किया करो कि आपको नाम, जितने भी अलग अलग नाम हैं उनके साथ कॉन्सेप्ट याद रहें, क्योंकि कई बार इंसान ट्रिक भूल जाता है। भाई इतनी सारी ट्रिक तुम ऑलरेडी स्टैटिक जीके में, अपने हिस्ट्री में, जीएस में पढ़ते हो, कई बार ऐसा होता है कि ट्रिक ही मैम हम भूल गए, अब पूरा कॉन्सेप्ट ही याद नहीं है। ट्रिक के चक्कर में क्वेश्चन को ना भूलें, इसलिए मैं हमेशा कोशिश करती हूँ कि आपको शब्द के संबंध में याद कराया जाए, जिससे आपको चीजें कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो और आपको वो शब्द भी याद रहे। ठीक है, ये नहीं कि अच्छा इसकी एक अलग से ट्रिक बना दी, जो एक्चुअल वर्ड था वो तो भूल गए मैम, एग्जाम में सोच रहे हैं अच्छा ये ट्रिक तो याद है, अब आगे क्या करूं। तो हमेशा ट्रिक के सहारे मत रहा करो कि बस बस ट्रिक ही करनी है।
राइट आंसर देखिए ऑप्शन नंबर बी कहा था तीसरा भाग होगा, तीसरा भाग था स्क्लेरेन्काइमा, जो क्या करता है, किसी भी तने के कठोर भाग को बनाने का काम करता है। और साथ साथ में ये मृत भी था, आपसे पूछा जाए ना अकेला डेड कौन सा था, तो मृत हमारा उत्तक यही वाला दिखाई दे रहा था। क्लियर? अगला देखिए, Which plant tissue has the ability to grow rapidly by division? किस पौधे में ऊतक में विभाजन द्वारा तेजी से बढ़ने की क्षमता देखी जाती है? विभाजन होगा और वो तेजी से बढ़ सकता है, ये कौन सा भाग होता है? जल्दी से बताओ। विभाजन हो रहा है, नहीं वाली बात नहीं है मैम, हो रहा है। अब जो आंसर लगा रहे हैं ऑप्शन नंबर ए बस वही सही है, बाकी तो बहक गए जो बी में लगा रहे थे आंसर। जो आपसे इसने कहा है कि it has the ability to grow rapidly, यानी कि इस ऊतक में विभाजन की क्रिया होती है, तभी तो हमने इसको नाम दिया था विभाज्योतिकी ऊतक। विभाज्योतिकी का मतलब विभाजन हो रहा है। और जब परमानेंट पे आए थे तो मैंने कहा था देखो ये स्थायी है, इतना डिवीजन इसमें ऑलरेडी हो चुका कि अब परमानेंट बन गया कि अब और टूटूंगा नहीं, अब और मैं बिखरूंगा नहीं, मैं ऑलरेडी जीवन भर बिखर चुका हूं, अब बारी है संभलने की। तो ये परमानेंट इशू तो स्थायी हो जाते हैं, अपनी जगह पर फिक्स बैठ जाते हैं, अब डिवीजन नहीं है भैया, अब जितना भी ग्रोथ होनी है ऐसी ही होगी। Right, so answer is option number A, जिसमें मेरिस्टेमेटिक टिश्यू हो जाएगा। कॉम्प्लेक्स वाले में सिर्फ हमने दो भाग देखे थे, एक जाइलम का देखा था, दूसरा फ्लोएम का देखा था। और देखो जाइलम किसको करा रहा था, पानी को, और फ्लोएम किसको करा रहा था, खाने को। अब याद रखना कि पी से फ्लोएम और पी से पानी कभी साथ नहीं आते। याद क्या रखोगे कि पी से फ्लोएम और पी से पानी कभी भी साथ नहीं आते हैं। तो मैडम हमेशा फ्लोएम वाला खाने के साथ होगा, यानी कि फूड का ट्रांसपोर्टेशन कराएगा, और जाइलम वाला वाटर का कंडक्शन कराता है। कि जल ही जीवन है तो पहले हमें जल ही चाहिए और वो जाइलम के माध्यम से मिलता है। एक याद रहेगा ना कि फ्लोएम जो है वो पानी के साथ नहीं आता, पीपी के साथ नहीं आता, तो दूसरा अपने आप तुम यहाँ पर कराओगे। ठीक है, चलिए तो कुछ इस प्रकार के सवाल भी यहाँ पर पूछे जाते हैं। अगला बताओ, एपिकल, लेटरल और इंटरकैलरी ये किसके भाग नजर आएंगे? एपिकल, लेटरल और इंटरकैलरी ये किस कोशिका के भाग नजर आते हैं या किस ऊतक के भाग दिखाई देते हैं? हिंदी के लिए बार बार हिंदी जितनी भी है, देखो हिंदी और इंग्लिश हर सवाल दोनों भाषाओं में है, और आप ये एक्सपेक्ट मत करिए कि सिर्फ हिंदी में आपको पढ़ाया जाएगा या सिर्फ इंग्लिश में। ये क्लासेस बाइलिंगुअल हैं, जो हिंदी माध्यम से है वो हिंदी में लिख सकते हैं, जो इंग्लिश माध्यम से है वो इंग्लिश में लिख सकते हैं। तो आप अपने लैंग्वेज मीडियम के अकॉर्डिंग आप अपनी लैंग्वेज प्रेफर कर सकते हो। समझाने की बात रही तो बेटा हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में आपको समझाया जा रहा है, जिससे आपको क्लियरली चीज़ें समझ में आ जाए। और मैं ज़्यादातर तो हिंदी ही तुम्हें बोल के समझा रही हूँ, तो कहाँ तुम्हें कोई अरबिक, जर्मनी, जापानीज कुछ अलग लैंग्वेज सुनाई दे रही है क्या मेरे मुंह से? क्यों भाई, है, वरना आधे मैम इंग्लिश में पढ़ाई है। अभी कहोगे मैम नहीं नहीं लैटिन भाषा लेकर आओ, जैसे अब बायोलॉजी में अरस्तु साहब लाए थे। अरे भैया दो ही भाषाओं में पेपर जो है उसको संभव कर लो, तीसरी में जाओगे तो और जटिल चीजें हो जाएंगी। यहाँ पर क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा कि ये तीनों भाग जो होते हैं ये किस वाले के भाग हैं, एपिकल, लेटरल और इंटरकैलरी मेरिस्टेमेटिक ऊतक के, विभाज्योतिकी ऊतक के ही भाग यहाँ पर दिखाई दे रहे थे। तुमने परमानेंट कैसे लगा दिया? क्यों भैया, परमानेंट में तो हमने पैरेन्काइमा पढ़ा था, कॉलेनकाइमा पढ़ा था और स्क्लेरेन्काइमा पढ़ा था, कहां से बी लगाए हो तुम? आते हुए सवाल को गलत करना मतलब आदत बन गई है मैडम, क्या करें। ये तीन भाग थे हमारे सरल स्थायी ऊतक में, तो बी तो गलत हो जाएगा, जिसने भी बी लगाया स्थायी तो है ही नहीं है, ये है मेरिस्टेमेटिक। इसी के अंदर तो हमने तीन भाग देखे थे, जहां ऊपर वाला एपिकल था, ये वाला भाग इंटरकैलरी था और नीचे वाला लेटरल भाग दिखाई देता है। बोलिए था कि नहीं था? देखो कुछ इस प्रकार से जैसे आप साइंस पढ़ रहे हो ना, ऐसे ही गणित भी आपके पेपर में आनी है। तुम ALP देने जाओ, तुम RPF देने जाओ, मैं तुम्हें बता दूं कि आपकी मैथ्स में RPF वॉरियर आ चुकी है। अगर आप अपनी तैयारी कर रहे हो ना, तो इस बुक के संबंध में आप लोगों को कुछ चीज़ें यहाँ बताना चाहूंगी कि आप लोगों के लिए गणित की RPF स्पेशली जब हम बात करें अपने एग्जाम के बारे में, तो उसके सभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आप लोगों को इस बुक में मिल रहे हैं। लगभग 1300 से ज़्यादा प्रश्न यहाँ पर हैं, उनके डिटेल्ड सोल्यूशन यहाँ पर हैं। साथ साथ में आपको ना 10 मॉक टेस्ट भी इसमें प्रोवाइड किए जा रहे हैं और ये आप लोगों का बाइलिंगुअल कंटेंट रहने वाला है। तो भाई देखो, सर ने तो ले ली है शत प्रतिशत स्कोर की गारंटी कि अगर इस किताब से पढ़कर जाओगे तो RPF का एक भी सवाल तुम्हारा बाहर नहीं जाएगा। तो ये बुक आप अपनी ऑर्डर कर सकते हो, अमेजॉन पर भी उपलब्ध है, आपके नियर बाय कोई भी नज़दीकी आपकी बुक स्टोर है वहां से भी आप अपनी इस बुक को ले सकते हैं। तो अगर कोई भी चाहता है ना, देखो चाहते तो मैम सब हैं, जो भी आप में से चाहते हैं कि मैम इस वर्ष मेरा सिलेक्शन निश्चित तौर पे हो जाए, तो आप लोग की ये बुक अवेलेबल है, आप जाइए और अमेजॉन से जल्दी से इसको आप ऑर्डर कर सकते हो। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डलवा दिया है, राइट। तो भाई देखिए इस प्रकार से आप अपनी तैयारी कर सकते हैं। और अगर डिटेल में कोई भी हमारा साथी यहाँ पर चाहता है तो आप लोगों के लिए एक बैच भी लाइव हो चुका है rrb alp rpf का, जिसमें आपको मैथ्स की पूरी तैयारी, जिसमें रीजनिंग की पूरी तैयारी और पूरा जीएस और साइंस आपको मिल रहा है मात्र छह सौ निन्यानवे रुपये में। यानी कि ओवरऑल तो देखो इसका प्राइस नौ सौ निन्यानवे है, बट ए से लेकर जेड तक, जिसे कहते हैं ना मैम पूरी साइंस बुक पढ़नी है, पूरी मैथ्स पढ़नी है, यानी पूरा सिलेबस मुझे एक जगह कहाँ मिलेगा। तो भैया देखिए अभिमन्यु सर आपको इसमें रीजनिंग करा रहे हैं, धर्मेंद्र सर मैथ्स करा रहे हैं और बाकी पूरी टीम मिलकर के आपके शिवान सर हैं, अमित सर हैं, मैं और पुष्पेंद्र सर सभी पूरी आपके रेलवे एग्जाम्स की तैयारी इस बैच में आपको करा रहे हैं, जो कहाँ रहेगा, आरजी विक्रमजीत एप्लीकेशन पे। तो अगर डाउनलोड नहीं किया ना तो अभी डाउनलोड कर लो, फिर मत कहना कि मैम हमें पता ही नहीं चला आपने कहाँ थ्योरी करा दी, राइट।
चलिए, तो आप इस बैच में भी इनरोल कर सकते हो, एक साल की वैलिडिटी है, एप्लीकेशन आपकी आरजे विक्रमजीत ऐप है। अगर ईमानदारी से चाहते हो, क्योंकि देखिए मौके बार बार नहीं मिलते, मैं आपको यही सलाह दूंगी, अभी समय मिला है, टेक्नीशियन के ऐप फॉर्म आ चुके हैं, ALP आपने भर दिया, RPF जल्द ही अगले महीने तुम्हें मिल जाएगा, तो मैम सोचना किस बात के लिए है। और एक ये सेशन तुम्हारा इक्कीस दिन इक्कीस मैराथन चल ही रहा है, जिसमें आप अपनी पूरी तैयारी साइंस की तो मेरे साथ आप कर ही रहे हो। लेकिन सलाह यही है कि देखिए पूरा सिलेबस करो एक बार में, सही रणनीति के साथ अगर तैयारी करोगे ना तो इस मैटर से बच जाओगे कि मैम बार बार एक पेपर को हमें अटेम्प्ट करना पड़ रहा है, अभी इस सब्जेक्ट में रह गया, अब इसमें रह गया। एक बार में करो, खत्म करो यार, सिलेक्शन लो फटाफट से, राइट। चलिए, तो कुछ इस प्रकार से आज का आपका टॉपिक रहा जिसमें हमने पूरे प्लांट टिश्यू को कवर किया है। बाकी आशा करूंगी ये टॉपिक आप सभी को बहुत बढ़िया तरीके से समझ में आ गया है, ठीक है। इसके बाद हम आप लोगों की जो क्लास है उसको स्टार्ट करेंगे भैया कल, यानी कि सेम टाइम सेम जगह पर सुबह ग्यारह बजे आप लोगों की कल जो है वो क्लास यहाँ पर रहने वाली है, जिसमें कि हम पढ़ेंगे कल का टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट क्लासिफिकेशन। क्लासिफिकेशन वो टॉपिक है वर्गीकरण का, जिसमें हमें किंगडम अलग अलग जितने भी हैं, मुनेरा है, प्रोटिस्टा है, फंगस है, इनके बारे में पढ़ने को मिलेगा। तो कल वाली क्लास जिसको भी आज तक ये अलग अलग जगत पढ़ने में दिक्कत है, बैक्टीरिया नहीं समझ आता, क्या शैवाल है, क्या पैरामीशियम अमीबा, ये सारी चीज़ें इन डिटेल पढ़ेंगे। आप सभी जितने भी हमारे साथ यहाँ बने हुए हैं, कल सुबह सेम टाइम क्लासिफिकेशन के टॉपिक में ज़रूर जुड़ें। और ये टॉपिक कैसा लगा, समझ आया या नहीं आया, मुझे ऑफलाइन कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। एक सवाल होमवर्क में, ठीक है, एक सवाल आप लोगों का होमवर्क में जो कि पूछा गया है कि आपके फादर ऑफ हिस्टोलॉजी का नाम क्या हो जाएगा। पढ़ तो तुमने लिया है, लेकिन ऊतक विज्ञान के जनक का नाम मुझे होमवर्क में ऑफलाइन कमेंट करके जरूर से बता देना कि इसका सही उत्तर यहाँ पर क्या होगा, ठीक है। बाकी मुलाकात करेंगे आप लोगों से कल सुबह ग्यारह बजे। तब तक के लिए पीडीएफ RANKERS GURUKUL के टेलीग्राम चैनल पर। Have a very good day, thank you so much.